हेलो अब्रिवन ओम साहिराम वेलकब टू माई चैनल साही टेरो टरपल सेवन और मैं पूनमवरमा लॉट आई हूँ एक कप आई हूँ रीडिंग के साथ और हम इस रीडिंग को कर रहे हैं गडपत महराज के मैसेज तो यस गडपत महराज आपकी लाइप में क्या मैसेज ले तो यहां मैंने पाइल रखी हुई है और पाइल के रूप में मैंने गडपत महराज की तीन कार्ड रखे हुए हैं पहला कार्ड है इंसाइट का आप देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल है थरडाई चक्रा को यहां पर करेक्सन दिखाया गया है तो यस अगर आप इस पाइल की तरफ अट रेक्ट हो तो आप इस कार्ड को अपनी रीडिंग के लिए चुन सकते हैं पाइल 2 में यह चाइड लाइक एक्स्प्रेशन का का नवे है तो अगर आप इस दिखाया की तरफ ब्यूटिब कजिए नवे हुराभार करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना just की अभी तक को साइनल को सास्क्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को साइब करिए ताकि आपको मेरी रीडिंग 100% रजनेट हो चलिए करपत महराज का नाम लेते हुए ओम करपते महराज ओम करपते ओम करपते नमा ओम करपते नमा वक तुन्ड महा काई शूर गोटी समख्रवा निर्विग्नम कुर्मिदेव। शर्वकार्शिव शर्वदा चलिए रिडिंग सुरू करते हैं इस यह आपके लिए रिडिंग है अगर आप देख सकते हो तो यहां पे ब्लू कलर की रोज दिखाए गया है थर्ड आई चक्रा को भी यहां पर दिखाए गया है तो यहां पर मुझे दिखाए दे रहा है कि मेलिटेशन करना चाहिए और इसका देख सकते हो कि बहुत ही सुन्दर सा यलो कलर का औरा भी दिखाया गया है तो यहां पर यलो कलर आपकी कॉंदेंस की बात करता है कि गडपत महराज आपके लिए कॉंदेंस लेके आ रहे हैं जब किसी की माइंड क्लेर्टी होता है थाड लिए और भी गडपत महराज के देख लिए क्या मैस्जिस है यहां पर हम काड रहे होते पाइल वन के लिए गडपत महराज के और क्या मैसेज को अगल के लिए तरफ से और क्या मैसेज जस है डिलाइट एनर्जिटिक मोमेंट ओके यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि जितना हो सके खुश रहिए क्योंकि आपके यहाँ पे डोर खुला हुआ है आप जो भी चाहते हैं जो भी विस चाहते हैं जो भी अपनी डिजायर से उनको आप डिलाइट ली पूरा कर लेंगे जब आप बहुत खुश रहेंगे यहाँ पर देखेंगे कि गड़पत महराज अपनी छोटी-छोटी चीज जरूर खोलता है जहां से आप अपने लिए आगे भविस्य की चीजे ढूंड सकते हैं एनर्जिटिक मुवेंट का कार्ड यहां पर कहीं न कहीं आपको थोड़ा सा चिल रहने की बात कर रहा है यह भी खुसी दिखान की बात कर रहा है कि खुसी अपने आसपाल तूड़ो यहां पर डैंस करते हुए गड़पत महराज को दिखाया गया है कि यहां पर कहीं न कहीं लोड भी आपकी लाइफ में बन रहा है बर्ड़न के इनर्जी भी निखाई दे रही है और आप से बोला जा रहा है इस burden की energy से निकलने के लिए अगर आपको ऐसा लगता है कि future की planning नहीं कर पा रहा हूँ मेरे decision नहीं आ पा रहे है मैं in decision की energy में भटका हूँ तो आपको third eye chakra का meditation आपको करना होगा और जितना हो सके जो भी current situation में जो भी obstacle आ रहे हैं उनको इस्वर की तरफ surrender रखना है और खुद खुश रहना है खुद dance करना है मस्ती करनी है जो भी इस्वर कर रहा है वो अच्छा होगा ऐसे विश्वास के साथ रहना है और ऐसे विश्वास रहत जो हो तो एक door open खो रहा है आपके लिए एक दरवाजा खुलेगा लेकिन आपको उसके लिए जितना हो सके ध्यान करना है ध्यान जितना उतना ही आपकी life में success के राश्ते खुलेगे अगर आपकी life में बहुत ज़्यादा बोरियत रही थी तो यहाँ पर ये भी है कि बोरियत से आप बाहर निकलोगे गड़पत महराज आपको blessing देंगे कि आप उस बोरियत से बाहर निकलेंगे एक एक energy form में आएंगे एक positive energy form में आएंगे जहां अपने लिए कुछ planning करेंगे क्योंकि यहाँ पर insight में पहले ही मैंने आपको message किया है कि कहीं न कहीं अब आप future planning कर पाएंगे तो वह planning होते भी मुझे दिखाई दे रही है चलिए थोड़े से messages हम tarot card से देखना चाहेंगे कि tarot cards हमें क्या और guidance देना चाहते हैं ओम पते नमा ओम पते नमा ओम पते नमा पाइल 1 के लिए प्लीज उनिवर्स काइट कीजिए पाइल 1 के लिए आई हो आपको cards दिख रहे हो two events आपका पहला card है the fool fire winds and the world तो yes door open हो रहा है यह door open होने की बात कर रहा है और यहां भी door open हो रहा है मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है कि जैसे आपके बहुत सारी wishes रही थी बहुत सारी desires रही लेकि उनको कैसे पूरा किया जाए यह आपके अंदर कल्पना सकती नहीं रही है क्यों क्योंकि यहां पर आपके दिमाग में सोर बहुत था सोर यह सोर आपके मन का सोर था यह सोर ऐसा नहीं था कि आपके साथ में situation इतनी ज्यादा खराब है कि आप सच में कुछ भी रास्ता नहीं ढूंड सकते हैं यह सोर इसलिए है क्योंकि आप अपनी energy को खुद से लो कर रहे हो और वह कैसे anxiety से बे मतलब का सोच विचार से overthinking से यह क्या आट कि आए overthinking यह overthinking की बात हो रही है यहाँ पे मुझे रिखाए देरा two of words है कि कहीं न कहीं अब आपको जरूरत है कि आप meditation करें क्योंकि यहाँ पे थड़ाई चक्रा है और two of words की energy थड़ाई चक्रा को educate करती तो यहाँ पे clear बता रहा है कि भाई future planning करोगे यह future planning है आप देखो कि यह इसने एक wind को घंडा जो है globe को हाथ में रखा हुआ है globe याने की पूरी धरती पूरी दुनिया की जो भी project की बनाने की तयारी कर रहा है यह future planning कर रहा है यह पूरी दुनिया तुमें अपना नाम की जंडे काड़ने की है तो यहाँ पे of course आप बहुत ही जल्दी बहुत जल्द आप future planning करोगे और इसके बहुत जल्द है third eye chakra का meditation आपको बेसी चक्रा पहले आपको मजबूत करने पड़ेंगे तभी आपका third eye chakra खुलेगा तो यहाँ पे एक future planning आपकी हो रहे हैं यहाँ पे intusions भी है intusions क्योंकि यहाँ पे पानी जितने भी tarot card होते हैं उसमें पानी आपकी intusions की बात करते हैं तो य मेरी नगर इस इस पर भी गई है जहाँ लिली है और रोजेज है तो यह लिली और रोज मुझे यहाँ पे दिखा रहे हैं जैसे आप अपने जोस अपने काम करने के जोस और अपनी सोल की पीस इन दोनों के बीच में balance बनाएंगे क्योंकि जब दोनों में balance नहीं होता है चलेंगे वो कहां जाएगा success की रास्ते में क्योंकि आपका आखरी कार्ड जो है न दा वर्ड का कार्ड है दा फूल का कार्ड गह रहा है कि इस से पर सरेंडर करके ट्रस्ट करके आगे वर्डर हो और यहां भी देखिए white rose है white rose again purity और पीस तो purity के साथ पीस के साथ में बस अ हेल्स महतकांचाओं की भी बात करती हैं तो यहां महतकांचाओं आपकी है एक दो नहीं है बहुत सारी महतकांचाओं सब पूरी होंगी ऐसा इस सरके पर ट्रेश्ट रखो यहां पे spirit animal है sorry यहां पे spirit animal dog है तो कहीं न कहीं आप से बोला जा रहा है कि जितनी हो सके animals की सेवा क शर्फार की जिए और यहां पे नया सूरज नइ सुर्वाद सुरु उदर रण अगें सोलर प्लैस चक्रा की और जोकि मैंने यहां पे यलो औरा की बात आपके पहले ही मैंने पे ती यहां यहां यलो ओरा आपका वहोती ही हाई लेवल पर रहने वाला हैई कोर यालो यानि इंसाइट दे रहे हैं आपके फ्यूचर प्लानिक कैसे की जाए आपका थरड़ा चक्रा एक्टिवेट कर रहे हैं और यहां पर उनकी गाइडन्स आ रहे हैं कि भाई डिलाइट रहो एनरजेटिक रहो कुछ एनरजेटिक वर्क करिए ठीक है नमबर थी यहां पर है तो नमब जुपिटर एक गुरू की एनरजी है यह बताता है कि अपनी जीवन के मास्टर खुद बनिये और यहां पर एंस्टर भी आपके पास कुछ ना कुछ ब्लेसिंग लेके आते हुए मुझे दिखाएदाए जिसे एंस्टर का ब्लेसिंग आपके उपर काफी रहेगी यहां पर सेवा करें सेवा कर्वें सनि जो भी आपके सदकर्म है उनको जरूर आपको सफलता देंगे आपकी जरूर पूरी करेंगे थीम अगयं है त्ददम टै вінятся को अब आक कीपार में अगयं और कुज ने तो तेन नमबर परनेगा ind apply नमबर और ईंस्ट著 का नमबर तो यह भी एंस किति यहां पूर्ण आपास पास एन्वल नम्बर यहां पोर्टन की बात करता है यहां के पास एक फेली और पर्ल próxima आप यह ट्रेवलिंग का भी कार्ड है, तो गडपत महराज, अगर आप कहीं किसी जॉब को, किसी लव को, किसी भी चीज को, किसी भी चीज को आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अपने लोकल एरिया के बाहर, या वीजा आप चाहते हैं, तो यह वीजा अपरूवल भी है, लोकल से बा है, वर्ड है, दुनिया है, और यहां दा वर्ड का कार्ड है, तो जो आपने महिनत की थी इस दुनिया में, अपना नाम कमाने की, दा वर्ड कार्ड मुझे बता रहा है, कि वो नाम आपका पका ही होगा, क्योंकि यह सक्सेस का कार्ड है, आपका नाम जरूर होगा, बस महिन मोमेंट इनलग दिए हैं यहां अपनी चीज कही जाए कि जो भी आपके हैं उनको फिर से फॉलो करो चाहें वो डांस हो चाहे आपका कोई क्राफ्ट बनाना हो या कोई जॉब हो या फिर बोक्स पढ़ना हो कुछ भी आपकी हो उसको आपको करना है और डिलाइट रहना खुश रहना है जितना हो सके खुश रहना है चलिए लाश्ट आपके हम यूनिकॉर्ण की तरफ से भी देखेंगे कि एंजल्स की क्या मैसेज है तो यहां पर भाई आपके उसके आपके सक्ड underground कि भी आपके साथ स्वक्रकों में स्वक्राइब हो आँ आरें रहे बुंडे दिखाई दे रहें चलिए यूनिकॉर्ण सिर्प से भेते हैं आपके लिए क्या मैसेज हैं सब्सक्राइब की यहां ंंकर मेरा देन अमां ऐन पर पर देखी हैं इसाथ जहां कि यहां पर आपकी ट्रेवलिंग तो है तुकि वांट ट्रीकारण के टेरो कार्ड कार्ड से और चौथा दूणिक से भी आगे एक ट्रावलिंग तो है चैंज तो है लेकि चैंज एकुसकि तरफ जाएंगे यहां को यहां पर बी मिस्ट कर दिया था और यहां फिर से वही चीज्ज आ गई और यहलो ओरा क्या है भगवा भगवार यानि की भक्टी घया तो बगती की और भग्ती के और जया यह जितना ओ सके भक्टी और जया इस कार्ट से मुझे दिखाए देरा कि जो आप अपनी लाइफ में चाहते हैं, उसके लिए आपको फोकस होकर रहने की जरुद है, अगर आप फोकस होकर काम करते रहें, हेल्प आपके लिए राष्टे में आ जाई, ये बंदा विचारा अकेरे खड़ा है, लेकिन उसके आपको हेल्प भेजूगा, और यहां पर डोर भी ओपेन हो रहे हैं, लोग भी आपके साथ जुड़ रहे हैं, हेल्प भी आ रही है, तो बैठे क्यों रहना, काम पे लग जाईए, और अपनी लाइफ को चेंज करने के खुद से डिसीजन लीजे, कि इनसाइट हमेशा कहता है, कि भाई, खुद से खुद के डिसीजन लीजे, किसी के उपर भरोसा मत रखिए, अपने अंदर इतना कॉन्विडेंस लाइए, कि हाँ, मैं इस डिसीजन को फोलो करके आगे बढ़ूंगा, और इसमें में सफन हो सकता हूँ, ठीक है, तो यह गडपत महराज की कुछ मैस अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, तो वीडियो को लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा, मेरी रीडिंग 100% आपको रेजलेट हो, इसके लिए जाई है, तुवल्थी मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजेगा, हाई पाई टू, तो जिन्होंने इस कार्ड को अपने लिए चु इतना बोरियत क्यों रखना, इतना डरना क्यों, इतना डर्डर के क्यों रहना, आप क्यों बोला जा रहा है कि आप जितना नो सके बच्चे की तरह रही है, अपनी इनोसेंस को बरकरा है, मुझे यहां से यह भी इस कार्ड से दिखाई दे रहा है कि कही ना कहीं आपके मन मे इन सिक्योर्टी है क्योंकि यहां पर रेट कलर को बहुत हाइलाइट किया गया है रेट कलर रूट चक्रा को एडिकेट करता है यहां इन सिक्योर्टी काफी दिखाई दे रही है लोगों को कंट्रोल करने की आदत भी दिखाई दे रही है आप चाहते हैं कि लोग आपके कंट चोटा बच्चा वाता जिसके भविस की कोई फिकर नहीं होती है ना पाश्ट की कोई फिकर है प्रजेंट में वो जो भी है उसी में खुस है तो आपको वही बोला जा रहा है कि एक बच्चे की तरह जितना उसे के खुस रही है गड़पत महाराज को अगर आप ध्यान से क्या काम कर सकते हो और ऐसा कर लेते हो तो यहां पर इससर आपके लिए प्रॉस्परेटी लाएगे क्योंकि यहां पर लड़ू है गोल्डन कलर के यलो कलर के और यह है आपकी अबंडन तो यहां अबंडन आपके लिए लाइफ में आएगी प्रॉस्परेटी आपकी करता है और यहां पर मुझे कुछ न कुछ आपकी लाइफ में सक्सेस के रास्ते भी खुलते हुए दिखाई दे रहे लेकिन ज़रुवत है अपने बाल सुलब क्रियाओं में रहने की अपने बाल सरूप में आने की ठीक है चली गड़पत महराज की तरफ से और भी देखते है कि अपका पहला कार्ड है हीलिंग वके बढ़न की एनरजी मैंने पहले बोला इसके साथ में कहीं न कहीं हीलिंग की जरुए तो यहां पर हीलिंग और नमबर 36 36 को अगर आप जोड़ देगी तो 9 नमबर बनेगा 9 नमबर मंगल का नमबर है मंगल कहीं आपको यह दिखाता है कि अगरहें नमबर ब मंगल देखर है तो आपको आईगा और इसाना यानि रूट चक्र काम अपर होना और कहीं न कहीं रूट चक्रा की गड़न जो भी और आंडर्मबण महाराज की आराधना करना लेकिन साथ महें मंगल को भी बैलांस करना, मंगल की रैमडी करना अगर आप यह सब करते हो तो सच में आपको हीलिंग है यहाँ पे आप देखोगे ब्लू कलर है काफी अच्छे से हाइलाइट किया गया है तो यहाँ पे मुझे अगें आपका थोड़ चक्रा मुझे दिखाईते हैं कहीं न कहीं थोड़ चक्रा आपको बालन्स करना चाहिए क्यों कि आप कभी जब अपनी बर्ड़न की एनर्जी में बहुत ज्यादा पहुंच जाते हो तो कहीं न कहीं सब्दों का गलत चैन कर लेते हो किसी को कुछ भी बोल देते हो हर्सलेस आपकी ज़वान में आ जाती है तो यहाँ पे उस वज़े से भी थ आपके पीदर आपको र rooted supplements और फितपे यहाँ दूव सकते हैं हैं है आपके एनिमल भी हो सकते हैं आपके एंस्टर भी हो सकते है कोई भी एंस्टर कोई भी स्प्रिट एनिमल आपको क्या दिय रहे हैं ही दिखा ही नहारो है इस अगला कार्ड़ है नमबर 44 ब्लेसिंग ओरम यहां पर देखिए कितनी सारी ब्लेसिंग है इस एनेर्जी को अभी क्लेम कीजिएगा ब्लेसिंग ही ब्लेसिंग है और पहली बार यह कार्ड किसी के लिए आया है पाइल टू तुम आपको इन सेक्यूर्टी में रहने की ज़र्वत ही नहीं आपके पास तो प्रोटेक्शन है गलपत महराज का प्रोटेक्शन है आपके पास डिवाइन सपोर्ट है सा एफ कि ब्लेसिंग आपके पास भरभर के ब्लेसिंग आ रही है और आपके लिए देखिए यहां पे पिंक कलर की आप ध्यान से देखेंगे मैं आपको दिखाना चाहूंगी पिंक कलर के फ्लावर्स पिंक कलर के पंखडियां यहां पर बरसा रहे हैं गड़ पत्मा से पिंक कलर यहां पर सेल्फ लव की बात कर रहा है तो सेल्फ लव आपको मिलेगा कहीं न कहीं आपके इस वज Ton 4 4 तो का नमबर हैं इंस इन सब चीज हो से बचना दो रहा हैं और को पाएए कीजिए यहां पर आप अब क्राउंड चक्रावन चक्रा यानि कॉन्सियस माइं तो जो भी में चाहते हो उसके जरूरी है कि आप conscious mind में रहेंगे आपकी life में चीजे बढ़ जाएंगे conscious mind क्या है जब हम अपनी presence of mind रहते हैं ना तो हम future के बारे में सोचते हैं ना ही past के बारे में anxiety लेते हैं तो हम जब presence of mind में रहते हैं तो हमारा conscious mind अक्टिवेट होता है सुरुवात करने की ऐसा नहीं कि सीधे आपको crown chakra का ही meditation start करने रूट चक्रा इसके बाद में one to one step back to best step लेते जाना है और crown chakra तक पहुँच जाना है और ऐसा करते हो तो जल्द ही आप conscious mind में अपने आएंगे जहां आप अपनी पूरा करने के काबिल बन जाएंगे यहां पर कमल है कमल transformation की बात करता है बदलाओ की बात करता है तो यह मेजर चेंज आपकी लाइफ में आते हुए मुझे दिखाई देसे आपकी आपका औरा एकदम से चेंज हो जाएगा आपकी personality एकदम चेंज हो जाएगी अगर आप 's के देट चेंजेंगे काफी आते हुए दिखाई दे रहे है चलिए जानते हैं अई टे दो कार्ड से आपके लिए और क्या मैस्जिस है या क। ऑल प। प्लीज गर्पत महराज बताईये क्या उनके लिए और मैसेज़ेस हैं मुझे हाट चक्रा की व् Ik Bayford चुब सब्चै तो कहीं न कहीं आपको ज़रुष यहाच की वजम हाट चक्रा का विध अनबैलंस्ट होना होता है और यहां पर उसके लिएerapeut हीलिंग्ढ़ लगेगी रिर लहीं को लेनी चाहिए आप चाहे हिए किसी अपजार से भी अपनी हीलिंग करा सकते हैं प्रपत महराज आप 522 के लिए है आपका पहला कार्ड हाइ कि दो फेंट और मैंने यहां पर अभी देखिंत की भात किि फिली कि अभी मैंने बोला कि कहीं न कहीं आपको देखिंत की मस्टर की ज्रुथ इखिанд फेंट का पाने के लिए मेडर की जरूरत और यहां पर देखेंगे तो मेयरा जाने का मतलब कोईना कोई आपकी लाइफ में मेर्जर चेंज आएगा कोई ना कोई डोर खुल रहा है कोई ना कोई प्रोब्लम के सेलूशन आपकी लाइफ में आते हुई दिख रहे हैं यहाँ पे खजाना भी मुझे दिखाई देरा है बहुत ज्यादा बचकानी हरकते आप कर रहे हो तो चाइंड लाइक इस्प्लेशन का मतलब यह भी हो सथे कुछ लोग कलेक्टिव में बहुत ज्यादा बचकाली हरकते भी करते होंगे यहां थोड़ा सा मिच्योर्टी लेवल को भी लाने की जरुवत है और तू आप देखोगे यहां मुझे हैंड्स के इनकी ब्लेसिंग की जो हाद के मुध्र है तो यह कहीं न कहीं इस सर से जुड़ने के लिए भी बोल रहे है कि इसर की तरफ जुड़िए जितना है इसर की तरफ जुड़िये पाश नमबर खेंड है 5 नमबर का काड है और यहां चेंजिसकी में सब्सक्राइब कर ओने कि अधे होगे आपके लिए दूसरा कार्ड है नाइन ओफ वैंड यह ओवर प्रोटेक्टिव की एनेरजी है नाइन नमबर का कार्ड और यहां नाइन मेले पहले ही आपको बताया यह अग्रेशन जहां भी आता है वहां मंगल का ही मंगल का ही असर होता है तो बहुत जरूरत है आपको मंगल को बैलन्स करने की और इस अग्रेशन से बचने की यहां पर मुझे हैड़क भी काफी किसी के दिखाई दे रहे कि हैड़क छोटी छोटी बातों में हैड़क होते है अग्रेशन होती है तो यहां पर इसी लिए आपको बोला जा रहा है जितना हो सके बाल सुलब क्रियाओं में रही है ठीक है आपके लिए अगला कार्ड है यहीग पर अपकल गभर्ट काइन willst लॉम् को पर आपको प्रकूरत को पोरी होगी उपको नई पूरती से आगे बढ़ना की बात कर रहा है कि जो भी आपके होबी है जो बही आपके मन में सोचे वे वर्क है काम है उनको पूरा करना है तो सबसे पहले अपने अंदर वो इस फूर्ती लाओ आलस को त्यागो और जहां वो आलस को त्याग करके इस फूर्ती से एक न्यू एनर्जिटिक पावर से अगर आप बढ़ गए तो यहां पेज और पैंड कर से पैसा भर-भर के आते हुए दिखाई दे रहा है एल्थ को लेकर के भी यहां पर गडपक महराज कहीं न कहीं ब्लेसिंग दे रहे हैं कि भाई अगर हैल्थ प्रोब्लम काफी समय से बहुत ज्यादा रही है तो यहां है आपकी जो भी है है फ्रोब्लम वो ठीक हो जाईदी ठीक है तो यहां पर हैल्थ के लिए भी काफी स्ट्रॉग मेसेज है दूसरा यहां पर मेंटर अपने लिए मैंटर ढूणिए जितना जल्दी अपने गुरू को ढूणेंगे काम करना स्टार्ट करेंगे अपनी लगाएंगे यह ब्लेसिंग उतनी ही जल्दी आपकी 俺 दिखाई गही है तो टेरो कर्ट में जहां भी नदी है वहाँ इंट्यूसल्रा यहां पर इंट्यूसल्रा करना है जो मन में अंतर आत्मा कहरूए जो है उसको इग्नौर नहीं करना है उसके रास्ते में बढ़ते हुए जाएंगे यहां पर देखिए महतुकांचाय है और यहां भी महतुकांचाय होगी यहां पर देखिए खोटे-खोटे flowers है छोटे छोटे flowers कि यादी की छोटी छोटी जो भी विशेश्थी वो पूरी होने की आपकी blessing लेकिन थोड़ा सक करम भी यहाँ पे है क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे तो swords के card एक भी नहीं आए है सोट के card आपके वैचारी सक्ति और कम की बात करते हैं तो कहीं न कहीं आपके करम की सक्ति और वैचारी सक्ति की कमी है और यहाँ पे अगर आप देखोगे कपस के card भी नहीं तो कपस क्या है emotion यहाँ पे emotions भी unbalanced है तो कुछ चीजों को आपको balance करने की ज़रत है और यह balance कर लेते हो healing को लगा लेते हो रेकी से खासकर मुझे काफी strong vibe जा रही है अगर रेकी से आप भी नहीं लगा लेते हो तो यहाँ blessing है यहाँ पे blessing है और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपका दो एक of card है यहाँ पे एक of wands है और page of pentacles पेज भी एक of की ही energy है तो दो-दो इकका है आपके पार और जिसके पास दो इकका है उसके पास success और blessing है लेकिन थोड़ा सा करम आपको लगाने पड़ेंगे चलिए आपके unicorn के भी message देख लेते हैं आपके लिए unicorn की तरब से क्या message ह प्रॉसपर्टी service ओके यहां पर जो भी आपके डिजायर से वो पूरी होंगी कैसे उसके लिए service लगेगी और सनी देव मंगल देव इनको तभी प्रसंद किया जा सकता है जब आप दूसरों के प्रत सहांबूती रखते हैं उनके साथ दया करते हैं उनकी साथ उनकी service करते हैं तो वो अपने यहां पर प्रसंद हो जाते हैं तो कहीं न कहीं आपको यह इसारा भी दिया जा रहा है कि भाई मंगल और सनी को खुश रखना है तो service कीजिए आपका दूस पहला काट prosperity का और मैंने यहां पे आपको बार बार यह message किया है कि prosperity आपके पास आ रही है और यहां पे भी मैंने ख पूरी कमी है थोड़ा सा सरेंडर रहने की जड़त है थोड़ा सा healing की जड़त है इतना कर लेते हो तो गड़पत महराज आपके लिए बहुत सारी blessing लेकर आ रहे हैं तो यह पाई टू यह थी मेरी आपके लिए रीडिंग रीडिंग पसंद आती है तो वीडियो को like कीजेग सेयर कीजेगा मेरी डिडिंग आपको 100% रजनेट हो इसके लिए जाइए अभी मेरे YouTube चैनल को सस्क्राइब कीजेगा हाई पाई थी तो जिन्होंने इस कार्ड को चुना है टू नंबर का कार्ड स्रेंडर का कार्ड है तो यहां पे life में जो भी manifest करना चाहते हो सबसे पहले ज़रूरी है आप इस्वर की तरफ सरेंडर हो जाओ यहां पे आप देखो कितना relax होके गड़ पर महाराज निंद्रा मगन हैं और उनके पास में बहुत सारे fruits है fruits यानि की आपके rewards आपके कर्मों के फल तो आपको कर्मों के फल मिलेंगे लेकिन जब आप सरेंडर होके आपकी जो भी desires है जो भी desires है वो पूरी होंगी कहीं ना कहीं मुझे यह भी दिखाई दे रहा है कि भाई आप अपने संकल्ग तो काफी लेते हैं कि मैं जीवन में यह करूंगा में वो करूंगा और उसके प्रत आप बहुत जल्दी distraction की energy में चले जाते हो और distraction की energy में जाने energy में आ जाते हो ठीक है अपनी अपने कर्मों को करते जा रहे करते जा रहे फल नहीं आ रहे हैं उस वज़े से आप डिस्ट्रेक्स हो जाते हो कि भाई इससर सुन नहीं रहा इससर सुन नहीं रहा मेरी ही इससर मेरी बातों को इगनोर करते हैं मेरे ही लिए भगवान सो जात मेरे टाइम पर उनको कोई चिंता नहीं होती है तो यहां पर आपको बोला जा रहा है कि तू करम कर रहा है मैं देख रहा हूं मैं देख रहा हूं तू यह मत समझ कि मैं सो रहा हूं मैं एक योग निंद्रा में हूं और योग निंद्रा के द्वारा ही मैं तुम्हारे कर्मों क देख रहा हूँ लेकि इसके लिए कहीं न कहीं तो मैं सरेंडर रहना पड़ेगा यहाँ टू नंबर है टू नंबर यानि कि मून की एनरजी मून एनरजी से मुझे यहाँ पर मून स्विंग्स की काफी एनरजी महसूस हो रही है और जैसे मैंने बोला काम तो संकल्प को लेकर और यह तभी बच सकते हैं जब आप रूट चक्रा का मेडिटेशन करेंगे तो आपके उपर के चक्रा पर जरूर कहीं न कहीं इसका आशर आएगा और मूट मूट स्विंग से आप बच पाऊगे यह डिस्ट्रेक्शन की एनरजी से बच पाऊगे क्योंकि डिस्ट्रेक्श मेंसजेश के लिए और क्या मेसजेश पाइख गणते लिए और क्या मेसजेश गर्पत महाराज कि ओम गल्पते नमाों। और पहला किसा बढ़ार्पती घाएब डिलॉंंगे तक पहला को आएक विलांग belonging और आपका दूसरा कार्ट जो आया है इस प्रिच्वल क्विस्ट ओके सबसे पहले बात कर लेती हूं आपके belonging का यानि की संबंधों के बारे में कहीं ना कहीं संबंध आपके हर चीजों के आपकी करम से संबंध जुड़े हुए हैं अगर आप हमेशा distraction की energy में रहेंगे लोगों के साथ हमें जुड़ नहीं पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो आपके संबंधों को भी खराब करते हैं तो यहाँ पर 41 यानि की 5 नंबर 5 नंबर यानि की बुद्ध तो करहीं ना कहीं आपको बुद्ध को मजबूत करने की जुरुत हैं जो भी आपकी यह distraction की energy आ रही है वो इसी वज़े से आ रहे हैं कि आपके बुद्ध थोड़े से कमजोर पढ़ रहे है थोड़े सी moon energy भी कमजोर पढ़ र बिलॉंगिन का है तो कहीं न कहीं ये बिलॉंग कर रहे हैं बुद्ध देव से जितना जरुवत है अपने घर में प्लांट्स लगाईए और प्लांट्स की सेवा कीजिए जितना प्लांट्स की सेवा करेंगे गडपत महराज की किरपा उतनी ही जल्दी आपकी लाइफ में आ और यहां पर यह भी बोला जा रहा है कि जो भी आपके आसपास है आपके परिवार के या आपके इस्तिदार के जो भी आसपास हैं जिनसे आपका हाट-to-हाट कनेक्शन बनता है उनकी थोड़ी से केर कीजिए और खास करके रूट चक्रा का मेडिटेशन कीजिए ग्रांड से जड़ोगे जितना पर रूट के साफ गवे और रूट कीवजे से ही यहां पर दिखाई देरा है कि आपको परिवार की Tप जुड़ना काहिए जो आप नमबर का काट, चार नमबर का काट, राहू का काट, राहू प्रेशन बहुत करता है, तो यहां आप से वही बोला जा रहा है, कि प्रेशन करिए, जब प्रेशन करेंगे, तभी तो आंसर आएंगे, जब प्रेशन करेंगे, तभी आपके लिए वो आंसर आने के रास्ते भी ख लिकट चल रही है, तो जाकर के परिवार में प्रेश्ट पूचिया, वो प्रेश्ट नहीं पूचेंगे, तो आंसर कहां से आएंगे, तो बहुत ही क्लियर मैसेज है, यहाँ पे राहू के तरफ से थोड़ा सा इस्प्रिच्वल हो जाओ, जितनी जादा स्प्रिच्वल होगे उतनी ही जल्ली आपके प्रिष्णों के उत्तर भी मिलेंगे और कहीं न कहीं गडपत महाराज आपको ये ब्लेसिंग भी दे रहे हैं कि अब आपके प्रिष्णों के उत्तर मिलने का सही समय आ गया है वो divine समय आ गया है कि जब आपको इसर की तरफ से support मिलेगा आपके कारियों में यहाँ पर देखेंगे तो गड़पज महाराजी ने छत्र को भी अपने उपर लिया हुआ है छत्र यानी की umbrella अगर अंग्रेजी में कहें तो umbrella है और यह हमेशा protection की बात कर रही है तो यहाँ पर protection है भाई अगर किसी प्रिकार का डर है कि मैं काम करता जा रहा हूँ इसका फ़ल नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आपको divine protection है आपको destruction की energy में नहीं जाना है जो कर रहे हो इसको इसवर देख रहा है वो आपको मिलेगा ठीकिए वो आपको मिलेगा लेकिन रेंडर होकर के रहने की क्योंकि आपके उपर गर्पत महराज की प्रोटेक्शन है चलिए आपकी तरफ से देख लेते हैं टेरो कार्ट्स की तरफ से भी क्या मेंसेज हैं कि पाइल 3 के लिए टेरो कार्ट से क्या मैसेज़स हैं पाइल 3 के लिए टेरो कार्ट के गड़पत भाराज की तरफ से क्या मैसेज़स हैं कुई नौफाइंस दा मैजेसियन जस्टिक लीजिए परिवार की तरफ से भी ऐसे कोई प्रस्न थे कि मुझे वह लाव नहीं मिला वह रिस्पेक्ट नहीं लिया चरहरा कि अगर लगता है कि अगर आपके लगता है कि आपके परिवार आपके साथ धोखा करता है कि इसी ली 뉴스 परिवारा आपको धोखा देर है इस चीज कीजिए तो फटो आनसर मिलेंगे और एक्ववी अग्ला कार्ड शंट आपके साथ तो यहां पे आपके लिए जस्टिक मिलते हुए मुझे दिखाई दे रही है तो यहां पे आपके लिए हेल्थ में सुधार हो रहा है इसर की तरफ से ब्लेसिंग मिल रही है गडपत महराज आपके हेल्थ में आपको मदद करेंगे उसके सुधारने में यहां पर ब्लेसिंग है आपकी हेल्थ को लेकर बात कर लेजाएं क्विए ओफ्वेंट्स की तो क्विए ओफ्वेंट्स में मुझे और जी दिखाई दे जैसे कुछ है आपके भविस में जो कहीं ने कहीं डिवाइन अभी उसको उजागर नहीं करना चाहता उस रहस को अभी रहसो ठाट्ट्स में पर उजय रहस को ऊजागर नहीं करना चाहता। तो कही न ख उसी के लिए इस सवर आपको बोल रहा है कि सरेंडर रहे इस तर बॉल रहे क्यां कोईनी आप में एक बोल्ड एनरजी है ये क्रेटिव है इसके अंतरर रत्नातमक शकित भारी पढ़िए यह अपनी पेशन को जितना हो सके फॉलो करती है और उसी के जरी प्रोस्पर्टी को गेन करती है तो कहीं ना कहीं आपसे बोला जा रहा है कि आपको अपनी लाइफ में जो भी बनना है उसके लिए सबसे पहले कुईन ऑफ बैंड्स के एनरजी में आई है चहां यðzustbeing काशन के रास्ते हैं उसके बता लाइब हो बलाएब शाएब करकूए गांफ लाइफ में सकक्सेस के राष् Elliot और अगेर और संकी एनरजी है यहाँ कि संप्लावर है और संफ़िलावर यहां सकसेस मिलेगी इसके लिए जड़ूरी है इस्ट्रेक्ष irregular की यहां पर Magician का कार्ड है, The Magician का कार्ड हमेशा दिखाता है कि जो भी आपके सोर्सेस हैं, उन्हीं सोर्सेस से काम करना तो स्टार्ट करो, तो यहां पर सूर की भाई, एनर्जी आपके पास है, लेकि करम थोड़े से करिए, जो भी चीजे हैं, उनसे ही अपने लाइफ में सक्स स्टार्ट के रास्ते खोली हैं, यहां पर divine support, again, infinity है, divine support आपके उपर भरवर किया है, छोटी चीज को भी आप अपनी हिसाब से काम करके, एक रुपे से भी 100 रुपे बना सकते हैं, 100 रुपे से 1000 रुपे बना सकते हैं, 1000 रुपे से लाक रुपे बना सकते हैं, लाक रुपे भी हो जाता है, तो यहां पर over confident होने से भी बचना है, ठीक है, इन चीजों को थोड़ा सा follow करना है, अगली बात कर ली जाए, जस्टिक की, तो जस्टिक में यहां पर balance है, जो भी insecurity आपकी life में रही थी, जो भी distraction रहे थे, उनमें कहीं न कहीं, balance आ रहा है, और एक mind clarity है, ठीक अपने संकल्पों की परत निष्ठावान रहो, मैंने पहले ही message यहां पर दिया है, कि संकल्प तो लेते हो, लेकि संकल्प पूरा नहीं करते हो, पहले ही distraction की energy में आते हो, तो यहां जस्टिक का काड यह भी दिखा रहा है, कि भाई, अब आप अपने कर्मों की परत अब लेक्ट भी हो सकता है, इन सभी चीजों में अगर आप लेक की energy से बुजर रहें तो यहां आपके लिए वो लेक की energy खतम होते हुए दिख रही है, अबंडन की energy आते हुए दिख रही है, वो बलेक की energy, अबंडन energy में shift होते हुए मुझे दिखाई दे रही है, चलिए आपके लिए यूनिकॉर्ण से भी message देख लेते हैं, यूनिकॉर्ण आपको क्या message देना चाहते हैं, पाल 3 के लिए यूनिकॉर्ण message, आपका पहला card है moving, तो traveling है यहां पर, traveling है और यह आपके energy shift का भी message हो सकता है, कि अपनी energy को कहां पर लगाना है, अच्छे की तरफ लगा या बुरे की तरफ लगाना है, या ऐसे ही भटकर में रहना है, क्योंकि destruction की energy काफी high है, तो इस भटकर में ही रहना है कि life में कुछ बनना भी है आपको, तो इसके लिए जरूरत है move out होने की, let go करने की, अगला message है आपका archangel Uriel का, और यह है soul purpose की energy, यह है आपको अपने साथ peace create करने की energy, अगर आप peace अपने साथ create करते हो, तो यहाँ देखिए birds है, angels है, freedom है, तो basically मुझे यहाँ पे आपके लिए freedom आते हुए दिखाई दे रही है, life में जो भी करना चाते थे, अगर आप इस वज़े से नहीं कर पाते थे, क्योंकि आपकी life में lake के energy काफी रही थी, त इसमें आपकी life में freedom की energy आते हुए दिख रही है, तो यहाँ पे बस क्या है, जबर थोड़ा सा surrender रहने की, थोड़ा सा अपने परिवास से जुड़ने की, जहाँ पे आपको लगता है कि प्रेशन उठाना चाहिए, प्रेशन उठाईए, क्योंकि यहाँ पे आपके लिए य यह थी मेरी आपके लिए reading, अगर reading पसंद आती है, तो वीडियो को like कीजिएगा, share कीजिएगा, मेरी reading आपको 100% resonate हो, इसके लिए अभी जाएएगा, तुरन मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा,